दोस्तों, आप लोगों ने बहुत सारे e-rickshaw सड़कों पे चलते हुए देखे होंगे। आप में से बहुत लोग ये सोचते भी होंगे कि भाई ये इतने सारे e-rickshaw मार्केट में कहाँ से आ गए, क्या India में इन लोगों को लेके कोई कानून है या ऐसे ही कोई भी e-rickshaw खरीदे और e-rickshaw चला सकता है? आखिर ये इलेक्ट्रिक रिक्शा India में इतना पॉपुलर हुआ कैसे, कैसे इसका मार्केट इतना ग्रो कर गया, कहाँ से इतने सारे e-rickshaw मार्केट में आ गए? दोस्तों, आज मैं आपको e-rickshaw से जुड़ी हुई हर बात इस वीडियो में बताने वाला हूँ और अगर आपका कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ, कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक। दोस्तों, मैं मनीष आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Knowledge and Facts में। तो दोस्तों, e-rickshaw के बारे में जानने से पहले मैं आपको थोड़ा e-rickshaw की हिस्ट्री बता दूं कि आखिर ये e-rickshaw नाम कैसे पड़ा। दोस्तों, ये रिक्शा वर्ड जापानीज वर्ड जिन रिक्शा से ओरिजिनेट हुआ है, जिसमें जिन मतलब ह्यूमन, रिकी मतलब स्ट्रेंथ और शाह मतलब व्हीकल होता है, जिसका मतलब हुआ ह्यूमन पावर्ड व्हीकल। अब e-rickshaw जो कि इलेक्ट्रिसिटी से चलता है तो इसका मतलब हुआ इलेक्ट्रिक पावर्ड व्हीकल। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इसमें लगभग साढ़े छः सौ वाट से 2000 वाट तक की मोटर का प्रयोग होता है। e-rickshaw ज़्यादातर India और चाइना में मैन्युफैक्चर किया जाता है और कुछ और दो तीन कंट्रीज में स्मॉल स्केल पे। दोस्तों, e-rickshaw ओरिजिनली जापान में इन्वेंट किया गया था लगभग लगभग 1869 के पास। इसकी जर्नी की बात करें तो सबसे पहले हैंड पुल e-rickshaw से साइकिल रिक्शा और साइकिल रिक्शा से ऑटो रिक्शा और अब ये e-rickshaw बन के मार्केट में आया है। जनरली हैंड पुल्ड रिक्शा में एक बंदा होता था जो कि रिक्शा को अपने हाथों से खींचता था और पीछे मैक्सिमम दो लोगों के बैठने की जगह होती थी। अब भी कहीं जगह पे ये रिक्शा आपको कुछ छोटे-मोटे शहरों में देखने को मिल जाता है। उसके बाद साइकिल रिक्शा आया जो कि बहुत पॉपुलर हुआ India में। ये रिक्शा हर छोटे बड़े शहरों में लास्ट माइल कनेक्टिविटी के लिए यूज़ होता है, कनेक्टिविटी के लिए यूज़ होता है। और फिर आया ऑटो रिक्शा, जो आप नॉर्मली डीजल और सीएनजी वाले रिक्शा, डीजल और सीएनजी वाले रिक्शा देखते हैं। और फिर मार्केट में आया बैटरी ऑपरेटेड रिक्शा, जो e-rickshaw के नाम से पॉपुलर हुआ और आज बहुत सी जगहों पर देखने को मिलता है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, हमारे India में पहला electric rickshaw Nimbkar, Nimbkar agriculture research institute ने 1990 में बनाया था। उन्होंने एक नॉर्मल साइकिल रिक्शा को e-rickshaw में कन्वर्ट किया था। e-rickshaw ने India में करीब 2011 में पॉपुलैरिटी गेन, गेन करनी शुरू की और 2012 तक आते आते केवल Delhi शहर में करीब 1 लाख e-rickshaw सड़कों पे आ गई। बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल होने की वजह से इसका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता था और ना ही इसको चलाने के लिए कोई लाइसेंस की ज़रूरत हुआ करती थी, जिसकी वजह से Delhi की सड़कों पे कोहराम मच गया और e-rickshaw से होने वाले एक्सीडेंट बढ़ने लग गए। जून 2014 तक आते आते e-rickshaw चालकों के ऊपर लापरवाही से e-rickshaw चलाने के लिए करीब एक सौ पैंतीस एफआईआर दर्ज की गई और कई केसेस में लोगों की जान भी गई। दोस्तों 30 जुलाई 2014 को जब ईस्ट Delhi की त्रिलोकपुरी इलाके में एक महिला अपने तीन साल के बच्चे को लेकर एक स्वीट शॉप के बाहर खड़ी थी और सड़क पार करने के लिए गाड़ियों के रुकने का इंतजार कर रही थी, तभी एक तेज स्पीड में आते हुए e-rickshaw ने पीछे से टक्कर मारी और तीन साल का बच्चा अपनी माँ की गोद में से उस स्वीट शॉप के बाहर रखी हुई तेल की कढ़ाई में जा गिरा, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई और e-rickshaw चलाने वाला फरार हो गया, क्योंकि e-rickshaw के ऊपर कोई रजिस्ट्रेशन नहीं था, इसलिए उस e-rickshaw चालक को पकड़ना भी बहुत मुश्किल हो गया। इसके चलते Delhi high court की bench of justice B D Ahmed और एस मृदुल ने 31 जुलाई 2014 को Delhi गवर्नमेंट को इस पर तुरंत कुछ समय के लिए रोक लगाने को कहा। हालांकि गवर्नमेंट और म्यूनिसिपल अथॉरिटीज़ ने अपनी आर्ग्यूमेंट्स में कहा कि department transport department e-rickshaw के चालन के लिए पॉलिसी बना रहा है, पर एक्सीडेंट की गंभीरता को देखते हुए कोर्ट ने अपने ऑर्डर जारी किए और साथ में यह भी कहा कि कैसे हम किसी को कानून अपने हाथों में लेना अलाउ कर सकते हैं। e-rickshaw का ना इंश्योरेंस है, ना ई ना ही रजिस्ट्रेशन है, ना ड्राइवर के पास कोई लाइसेंस है और ना ही इसकी सीटिंग कैपेसिटी पे कोई रेगुलेशन है। इस मुद्दे पर पॉलिटिकल पार्टीज में उस, उस वक्त काफ़ी तूतू मैमे भी हुई और कुछ महीनों बाद एनडीए ने अगस्त 2014 में एक कमेटी बनाई e-rickshaw के रूल्स और रेगुलेशंस को फ्रेम करने के लिए, ताकि e-rickshaw Delhi की सड़कों पे चल सके। इस पैनल में भारी उद्योग मंत्रालय से यानी Ministry of Heavy Industries, Ministry of Environment and Forest and Power, Society of Indian Automobile Manufacturers, SIAM के रिप्रेजेंटेटिव भी शामिल थे। दोस्तों 8 अक्टूबर 2014 में e-rickshaw का फाइनल नोटिफिकेशन GSR 709 आया, जिसमें e-rickshaw को एक स्पेशल पर्पस कैटेगरी का व्हीकल का डेफिनेशन दिया गया, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों मैंने अपनी पिछली वीडियो में categoryofvehicles में जैसा बताया था कि हमारे सेंटर मोटर व्हीकल रूल्स में व्हीकल्स को अलग-अलग तरह से डिफाइन किया गया है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया हुआ है। वैसे ही e-rickshaw को हमारे CMVR के रूल नंबर 2 में एक अलग कैटेगरी में रखा गया और इसको भी एक डेफिनेशन दिया गया, जिसके मुताबिक e-rickshaw एक special purpose battery operated vehicle है, जिसमें 3 व्हील्स हैं और जिसको पैसेंजर्स की लास्ट माइल कनेक्टिविटी के इरादे से इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें कुछ कंडीशन रखी गई, जैसे कि इसमें 4 पैसेंजर्स को कैरी किया जा सकता है और ड्राइवर को मिला के 5, और हमारे और हर पैसेंजर मैक्सिमम 10 किलो सामान ले जा सकता है। इसकी मोटर का पावर मैक्सिमम 2 किलोवाट से ज़्यादा नहीं हो सकता और इसकी स्पीड 25 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा नहीं हो सकती। इसकी लेंथ 2800 mm, इसकी विड्थ 1000 mm और हाइट 1800 mm से ज़्यादा नहीं हो सकती। वैसे ही सामान उठाने वाली गाड़ी मतलब गुड्स कैरियर को ई कार्ट की कैटेगरी में रखा गया, जिसकी सारी कंडीशन सेम है एक्सेप्ट ये कि पैसेंजर की जगह ये गुड्स कैरी करने के लिए यूज होता है और मैक्सिमम 310 किलो का वेट ले जा सकता है। दोस्तों e-rickshaw ई कार्ट को चलाने के लिए लाइसेंस तीन साल के लिए वैलिड होता है। और अब अब और व्हीकल्स की तरह e-rickshaw ई कार्ट को भी CMVR1989 rule number 126 के अकॉर्डिंग उस रूल में लिस्टेड टेस्टिंग एजेंसी से एक प्रोटोटाइप मॉडल का सर्टिफिकेट लेना होता है, जो कि मैन्युफैक्चर को करवाना होता है। तभी वो e-rickshaw इंडियन रोड पे चलने के लिए आरटीओ में रजिस्टर किया जा सकता है और तभी उसको नॉर्मल व्हीकल्स की तरह रजिस्ट्रेशन नंबर, आरसी, इंश्योरेंस वगैरह इशू हो सकता है। अदरवाइज इसको चलाना इलीगल है। दोस्तों, आप भी अगर किसी प्रोडक्ट के पोटेंशियल मैन्युफैक्चर हैं और आपके पास 50 लाख तक का कैपिटल है तो आप भी बड़ी आसानी से e-rickshaw मैन्युफैक्चर बन सकते हैं और आज ही अपनी खुद की एक कंपनी खोल सकते हैं। आपको बस एक अच्छा सा e-rickshaw का मॉडल तैयार करना होता है, जिसका कंप्लीट सीकेडी किट आपको मार्केट से आसानी से 25 से अट्ठाईस हज़ार में गुड क्वालिटी में मिल जाता है और चेसिस एंड बॉडी के साथ आप कंप्लीट e-rickshaw 50 से पचपन हज़ार के बजट में तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, उसके बाद आपको किसी भी टेस्टिंग एजेंसी जो कि रूल नंबर 126 में लिस्टेड है, वहां पे अपना मॉडल सबमिट करा के पचास से पाँच से छः लाख की फीस में अपना खुद का एक मॉडल अप्रूवल करवाना होता है। उसके बाद वो सर्टिफिकेट आपको आरटीओ में जमा कराना होता है और आपको स्टेट अप्रूवल लेना होता है। अगर आप अपना खुद का मैन्युफैक्चर e-rickshaw मार्केट में और फिर आप अपना खुद का मैन्युफैक्चर्ड e-rickshaw मार्केट में सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो या आप आ, कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video. Please like, comment, share and subscribe my channel. Stay home, stay safe. Thank you. Thank you very much.